दोस्तो हिंदु धर्म शास्तों के अनुसार दिन का आरंब भगवान सूरे को आर्थि देकर उनकी बंदना से करना चाहिएं। जब शिरी विष्णु भगवान धर्ती पर भगवान शी राम की रूप में अप्तरित हुए थे, तो वो भी अपने दिन का आरंब भगवान सूरे नारायन की पूजा की उपरांत करते थे। मानिता है कि इनकी क्रपासी रोक और शोपनश्ट हो जाते हैं। सूरे देब को प्रतक्षि देवता कहा जाता है, क्योंकि मूत रूप में सूरे देब को देखा जा सकता है, अर्धात हर कोई इनके दर्शन कर सकता है। जोति शास्त में सूरे देब को सभी ग्रहों का राजा कहा जाता है। सूरे देव की पूजा करने से अशुक रोहों की कुप्रभाब से भी मुक्ति मिलती है शनी देव की साड़े साती और धैया की कुप्रभाब से मुक्ति हेतु सूरे देव को जल देने की सनादी जाती है कहते हैं सूरे को प्राय तहकाल जल देने से मनुष्य का दुर्भाके भी सौभाके में परवर्दित हो जाता है दोस्तों जहां सूरे देव को सही बिधी से जल देने से उच्चपत और मान सम्मान की प्राप्ति होती है वहें अगर गलत बिधी से जल दिया जाए तो इसका असर भी उल्टा होता है दोस्तों अगर आप सूरे देब को काफी समय से जल चड़ा रहे हैं लेकिन फिर भी आपके भाग्य में कोई परवर्दन नहीं आ रहा आपके जीवन में कटनाईयां बने होई हैं कोई परवर्दन नहीं हो रहा तो इसका मतलब आप सूरे देब को सही बिधी से जल नहीं दे रहे सूरे देब को गलत बिधी से जल देने से नुकसान होता है इसलिए सूरे देब का पूजन तो अवश्य करें लेकिन पूजन करने से पहले पूजन करने की सही बिधी अवश्य जानने आज की इस वीडियो में हम आपको सूरे देप को जल चढ़ाने की सही बिधी बताएंगे अगर आप इस बिधी से सूरे देप को जल चढ़ाएंगे तो इससे आपको अत्ती शीक्र ही लाप प्राप्त होगा आपके आत्म विश्वास में बढ़ोत्री होगे द्रहों के दुश प्रभाप दूर होगे बिगडे हुए कारे बनने लगेंगे भगवान सूरे की करपा से कारियों में सफलता मिलेगी और उच्चपत की प्राप्ती होगे मस्तिस्क तेज होगा और परिक्षा में अच्छे अंक प्राप्त होगे भगवान सूरे को गलत बिधी से जल देने से जहां घर में तरिता आती है वहीं सही बिधी से जल देने से घर से गरीबी दूर हो जाती है भगवान सूरे देव को जल चढ़ाने का सबसे पहला नियम यह है कि सूरे उदे के एक घंटे के अंदर सूरे देब को जल अवश्य चढ़ा देना चाहें सूरे उदे के समय जल चढ़ाना सबसे जादा शुबमाना जाता है लेकिन अगर आप एक घंटे के अंदर ना चढ़ा सकें तब भी आप सुभे आठ बची तक सूरे देब को जल अवश्य ही चढ़ा दें ऐसा कहने से सूरे देब अती शीक्र ही प्रसन हो जाते हैं सूरे देब को जल चढ़ाने से पहले इसनान अवश्य करें इस नान का सच्छ बस्त धारन करने के बाद ही आप सूरे देब को जल चढ़ाएं सूरे देब को जल चढ़ाते समय हो सके तो लाल रंग की बस्त पहने लाल रंग की बस्त पहन का सूरे देब को जल चढ़ाने से सौभाके में ब्रत्थी होती है और सूरे देब की कृपा प्राप्त होती है लेकिन अगर लाल रंगे बस्त ना पहन सके तो भी इस बात का विशेध्यान रखें कि काले रंगे बस्त पहन कर आप भगवान सूरे देब को फूल कर भी जल ना चड़ाएं सूरे देब को जल देते समय आपका मुख पूर्विदिशा की तरफ होना चाहिए अगर कभी पूर्विदिशा की ओर सूरे नजर ना आएं जैसे बादल हैं आपको सूरे ना दिखें ऐसी स्थिति में भी आपको पूर्विदिशा की तरफ मुख करके ही भगवान सूरे देब को जल चड़ाना है सूरे देब को जल चड़ाने के लिए शीशे, प्लाश्टेक, चांदी आदी किसी भी धातू के बर्दन का प्रयोग नहीं करना चाहिए सूरे देब की धातू तांबा है इसलिए सदेब सूरे देब को तांबे के पात्र से ही जल चढ़ाना चाहिए सूरे देब को जल चढ़ाने से पहले कुछ भी खाना नहीं चाहिए माना जाता है ऐसा कहने से दोश लगता है सूरे देब को सदेब मीठा जल चढ़ाए मीठा जल यानि की जल में आप थोड़ी सी शक्कर, मिश्री या फिर गुर मिला लें और फिर यह मीठा जल आप सूरे देव को चढ़ाएं साथी जल में थोड़ी सी साबुच चावल भी मिलाएं लेकिन ध्यान रखें एकादशी के दिन जल में आपको चावल नहीं मिलाने क्योंकि एकादशी के दिन चावलों का इस्तमाल करना बर्जित होता है हो सके तो जल में दो लाल पुष्प भी डाले और फिर इस जल से आप भगवान सूरे देव को जल दे इस जल से भगवान सूरे को जल देने से घर में सुक सम्रद्धी आती है और सूरे देव अतिशीक्र ही प्रसन हो जाते है सूरे देव को जल चढ़ाते समय अपने दौनों हातों में आप जल की पातर को अपने से से उपर उठाएं और फिर आप भगवान सूरे देप को जल चढ़ाएं भगवान सूरे देप को सदय तीन बार में जल चढ़ाया जाता है यानि कि जल चढ़ाएं फिर एक दो सेकंड के लिए रुकें फिर चढ़ाएं फिर रुकें और फिर तेसरी बार में आपको पूरा जल चड़ाना है। इस तरह से जल चड़ाने से जल की धारा में से सूरे देप की सारी केरणे आपके शरीर पर पढ़ेंगी। जिससे आपके शरीर में पॉजिटिव एनरजी का संचार होगा। आत्म विश्वास में बढ़ोत्री होगी और बीमार यांदूर होगी। साथी नब ग्रहों का भी आशिरपात प्राप्त होगा। जल चढ़ाने के बाद अपने ही इस्थान पर खड़े होकर आप तीन बार क्लॉक वाइस खूमकर सूरे देप की परिक्रमा भी अवश्य करें। जल के पातर में चावल, पुश्व या कुछ बर जाए तो उसे हाथ से निकाल कर आप जल के इस्थान पर डाल दें। जल चढ़ाते समय आपको इस बात का ध्यान रखना है कि चढ़ाया हुआ जल आपके पैरों की तरफ ना आए। जल जल जमीन भी तो आप एक खाली पातर जमीन पर रखें और फिर उस पातर में सूरे देव को इस बिधी से जल चढ़ाया। जल चढ़ाने के बाद पातर के इस जल को आप किसी पौधे में डालते हैं। ऐसा करने से कोई दोश नहीं लगेगा और नाहीं जल आपके पैरों में आएगा। सूरे देब को आठी देते समय इस बात का भी ध्यान रखें कि सूरे देब को जल आपको धीरे धीरे चड़ाना है। सूरे देब को जल देते समय सूरे देब के किसी मंतर का जाप अवश्य करें सूरे देब का सबसे सरल मंतर है ओम सूर्याय नमा इस मंतर का जाप करते हुए आप सूरे देब को जल दें जल देते समय और परिक्रमा करते समय आपको इस मंतर का जाप करना है सूरे देप को जल चढ़ाने के बाद पातर में थोड़ा सा जल छोड़ दे और उस जल को अपने हाथ में लेकर अपने चारों तरफ उसका छिड़काप करें ऐसा कहने से सकारात्मक उजा का आपके चारों तरफ संचार होगा शिड़काप करने के बाद ही आप अपने इस्थान पर खड़े होकर सूरे देप की तीन clockwise परिक्रमा करें फिर सूरे देप को प्रणाम करें ध्यान रखें पीरिट के दोरान महिलाएं सूरे देप को जल ना चढ़ाएं दोस्तों इस बिठी से सूरे देप को जल चढ़ाने से सूरे देप की कृपा प्राप्त होती है सूरे देप की कृपा से जीवन और काम काच में आने वाली बाधाय दूर होती है साथी धन प्राप्ती के योग भी बनते हैं ग्रहे तोश के नकारात्मक प्रभाप कम होते हैं और घर में शुक्षांती का बातावरण बनता है। इस तरहें सूरे देब को जल चढ़ाने से आपके कौशल में निखार आएगा। आपके आत्म विश्वास में बढ़ोत्री होगी जिससे आपका ब्याबार और कामकाच अच्छा होने लगेगा। पिध्यार्थियों को भी सूरे देब का पूचर अवश्य करना चाहिएं क्योंकि सूरे देब के कृपा से ही परिख्षा में अच्छे अंग प्राप्त होते हैं। जिन्हें अपने जीवन में सफलता नहीं मिल रही और वह हर वक्त परिशान रहते हैं। ऐसे सभी लोगों को सूरे देब का पूचर अवश्य करें। जिसी भेवी इसका लाप उठा सकें। हमारी और भी वीडियो के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वाचिंग राधी राधी। जिसी भाईब करें।